हेलो एवरीवन, क्लास टेंथ जैसे कि आपका फिजिक्स का चैप्टर चल रहा है लाइट रिफ्लेक्शन एंड Refraction, उसमें मैंने आपको प्रीवियस क्लास में लाइट बताया था, नेचर ऑफ लाइट बताया था, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट बताया था, Refraction ऑफ लाइट बताया था, फिर Refractive Index बताया था और उसके दो न्यूमेरिकल बताए थे। आज मैं आपको उसके आगे का बताऊंगी। I hope कि आप लोग को समझ में आ रहा हो, लेकिन आप लोग तो कुछ ना पूछ पूछते हैं ना कुछ बताते हैं कि क्या आपको कुछ समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, या आपको कुछ पूछना है, कुछ भी नहीं। तो I hope कि आपको समझ में आ रहा है। उसके आगे का वीडियो मैं आपको आज बनाऊंगी और उसके आगे के टॉपिक्स आपको बताऊंगी। तो मैंने आपको प्रीवियस क्लास में बताया था Refractive Index. तो Refractive Index का मैंने आपको बताया था। अब कुछ टर्म्स में बताऊंगी। जैसे Refractive Index जो होता है, what exactly Refractive Index indicate, कि ये Refractive Index होता है वो इंडिकेट क्या क्या करता है। तो सबसे पहले हमने थ्री मीडियम्स को लिया हुआ है। ये एक थ्री एग्जाम्पल्स के लिए हमने लिया। एक हमने रेयरर मीडियम से, हमेशा याद रखिएगा रेयरर मीडियम ऊपर रहेगा, डेंसर मीडियम ऊपर नीचे रहेगा, रेयरर मीडियम ऊपर डेंसर नीचे। तो इसमें हमने क्या लिया, एयर लिया है, वाटर लिया है। तो यहाँ पर से जब हमने लाइट को इंसिडेंट करवाया तो ये क्या हुआ, नॉर्मल से अवे हो गई। मतलब मैंने आपको पीछे वाले वीडियो में बताया था, इसके पहले वाले वीडियो में बताया था कि लाइट जितनी भी मीडियम जितना डेंसर होता है उतना ही क्या होता है, लाइट क्या होती है नॉर्मल्स के, के पास बेंट होती है, और जितना ही रेयरर होता है उसमें क्या होती है उतनी ही क्या होती है दूर जाती है, अवे होती है। तो यहाँ पे आप क्या देख रहे हैं, डेंसर है, मतलब तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि जो नॉर्मल से ये है लाइट क्या है अवे हो रही है। उसके बाद ग्लास मतलब डेंस हुआ, जैसे जैसे डेंस, जितना डेंसर होगा उतना क्या हो गया अवे से पास होती गई। देखिए आपको पॉइंट यहाँ पे दिख रहे हैं ना, छोटे दूर दूर दूर, मतलब देखिए आप सीधी सी बात है, वाटर है तो वाटर के पार्टिकल्स दूर दूर है, तो क्या हुआ है डेंसर कम है। ग्लास है थोड़े और पास हो गए, तो इसमें क्या हो गया डेंसर हो, इससे ज़्यादा डेंसर हो गया। और ये क्या हुआ डायमंड, आप तीसरा एग्जाम्पल हमने आपका डायमंड किया, तो डायमंड क्या हुआ बहुत करीब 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 है, तो ये एक ज़्यादा डेंसर हो गया मीडियम। तो देखिए जितना कम डेंसर होगा उतना क्या होगा लाइट नॉर्मल से अवे होगी, मतलब दूर जाएगी। ग्लास पार्टिकल्स पास हुए तो क्या हुआ नॉर्मल से लाइट क्या हुई थोड़ा पास हुई, मतलब बेंड हुई लाइट उसकी तरफ। और जब जो है ना आपने देखा कि डायमंड है मोर डेंसर है, सबसे ज़्यादा डेंसर है, तो ये क्या हुआ नॉर्मल से लाइट क्या हुई बिल्कुल पास से होकर गुजर गई। तो सीधी सी बात है, तो हमें क्या Refractive Index क्या क्या इंडिकेट करता है, पहला क्या होता है density of medium. Refractive Index किसके ऊपर डिपेंडेंट होता है, सबसे पहली पॉइंट होती है आपकी डेंसिटी ऑफ मीडियम। जितना डेंसर मीडियम होगा लाइट उतनी ही ज़्यादा रिफ्रैक्ट, उतना ही उसका Refractive Index होगा। देखिए वाटर 1.33, ग्लास 1.5 और डायमंड 2.42 फिर दूसरी चीज़ आपकी इस पर डिपेंड करती है Refractive Index में, दूसरी करती है degree degree of bending of light. Light की जो डिग्री होती है, जिस डिग्री से गुजरती है वो बेंडिंग ऑफ लाइट की वो किस पर डिपेंड, जितना यहाँ पे होगा उतना ही यहाँ पर होगा। तो Refractive Index. तो दूसरा टर्म क्या होता है इसका, आप होता है आपका degree of bending of light. तीसरा होता है आपका speed of light. Speed of light मैंने आपको बताया था कि जितना कम डेंसर होगा मीडियम, जितना मीडियम कम डेंसर होगा उतनी ही लाइट क्या होगी, तेजी से पास होगी, ठीक है। और जितना जितना मीडियम डेंस होगा, जितना ज़्यादा डेंसर होगा, उसमें क्या होगी, स्पीड ऑफ लाइट उतनी ही धीमे होगी। तो सीधी सी बात है, refractive index proportional to density of medium, जितना Refractive Index होगा उतनी ही उसकी डेंसिटी ऑफ मीडियम पे डिपेंड करता है। Refractive degree of bending of light दोनों एक दूसरे पर सीधे सीधे प्रोपोर्शनली डिपेंड करते हैं, लेकिन refractive index inversely proportional to one speed of light, किस पे आप कैसे प्रोपोर्शनल है ये, इनवर्सली, मतलब कि जितनी ज़्यादा जितना ज़्यादा डेंसर होगा उतनी स्पीड ऑफ लाइट कम होगी, जितना कम डेंसर होगा उतनी स्पीड ऑफ लाइट ज़्यादा होगी। अब हम यहाँ बात करते हैं कुछ Ray diagrams. आपके चैप्टर में ना, लाइट के चैप्टर में रे ऑफ Ray diagrams बहुत इंपॉर्टेंट है जो आपको बनाने हैं। तो उसमें से कुछ टर्म्स है Ray diagrams के, जो पहले आप समझ लीजिए कौन कौन से होते हैं। तो Ray डायग्राम में कुछ ऑप्टिकल डिवाइसेस होती हैं। एक पहली बात तो दो चीज़ होती है, आपको लाइट में आपको पता है, एक होता है Reflection, एक होता है Refraction. तो Reflection और Reflection दोनों के लिए क्या होता है, कुछ ऑप्टिकल डिवाइसेस यूज़ की जाती हैं। एक हमने ले लिया Reflection, या फिर Refraction. सबसे पहले देखो Reflection जो होता है ना, इसमें मिरर का यूज़ किया जाता है, ठीक है। लाइट, क्योंकि Reflection क्या पड़ता है कि लाइट पढ़कर क्या होती है, अपने लाइट से चेंज हो जाती है, अपने पाथ को चेंज कर लेती है, तो इसको क्या बोलते हैं, Reflection ऑफ लाइट बोलते हैं। तो इसके लिए क्या होता है, मिरर। मिरर में हमने पढ़ा है कि जब आप किसी भी लाइट को उसमें बीम ऑफ लाइट को डालते हो तो वो क्या करते हैं, उसको पाथ को उसमें पढ़ के क्या होती है, रिफ्लेक्ट हो जाती है। तो क्या होता है, इसको हम क्या बोलते हैं, Reflection ऑफ लाइट बोलते हैं। Refraction के लिए हम किसका यूज करते हैं, लेंस का यूज करते हैं, क्योंकि ये पास हो जाती है, बेंड होती है लाइट, मगर क्या होती है, पूरी तरीके से उसको भेज जाती है या पास हो जाती है। देखिए मिरर का कितने तरीके होते हैं, दो। देखो प्लेन मिरर की हमें बात नहीं करनी है क्योंकि ये नॉर्मल सी बात होती है, इसकी कोई वो नहीं है। लेकिन हाँ, हम आपको जो स्फेरिकल डिवाइसेस होते हैं उसके बारे में हम बात करेंगे। तो दो तरीके के होते हैं, एक होता है आपका कॉन्केव मिरर, दूसरा होता है आपका कॉन्वेक्स मिरर। कॉन्केव मिरर क्या होता है, उभरा हुआ होता है, बाहर की तरफ से उभरा हुआ होता है, उसमें पॉलिश क्या होती है, अंदर की तरफ होती है। तो ये क्या होता है आपका कॉन्केव मिरर। कॉन्वेक्स क्या होता है, ऐसा होता है ऊपर की तरफ ऐसे करके उभरा हुआ होता है और उसकी जो पॉलिश होती है वो अंदर की तरफ, सॉरी बाहर की तरफ से यहाँ पे पॉलिश होती है और ये अंदर की तरफ ये इसका मिरर होता है। फिर बात करते हैं हम रिफ्रैक्टिव लेंस। लेंस की जब बात होती है तो क्या क्या होता है, Refraction होता है। तो इसमें दो तरीके के लेंस होते हैं, एक होता है आपका कॉन्केव लेंस, दूसरा होता है आपका कॉन्वेक्स लेंस। कॉन या आप देख सकते हैं कॉन्वेक्स कॉनकेव लेंस लेंस कैसा है? इधर और इधर, अंदर की तरफ़ से उभरा हुआ है। और लेंस और जो ना आपका कॉन्वेक्स लेंस कैसा है? ऊपर ही की तरफ़ से उभरा हुआ है, ठीक है? दो चीज़ें होती हैं, सीधी सी बात है रिफ्लेक्शन में मिरर का यूज़ होता है। कौन कौन से मिरर्स होते हैं? टू मिरर्स होते हैं, एक होता है आपका कॉन्केव मिरर, दूसरा होता है कॉन्वेक्स मिरर। रेफ्रेक्श Refraction में क्या यूज़ होता है? Refraction में लेंस का यूज़ होता है। दो तरीके के लेंस होते हैं, एक होता है आपका कॉन्केव लेंस, दूसरा होता है आपका कॉन्वेक्स लेंस। अब हम कॉन्केव मिरर थोड़ा बताएँगे कि कॉन्केव मिरर किस टाइप के होते हैं। तो देखो, सबसे पहली बात, कॉन्केव मिरर को हम कन्वर्जिंग मिरर भी बोलते हैं। कॉन्केव मिरर को हम कन्वर्जिंग मिरर भी बोलते हैं। उसका रीज़न क्या है, जो हमारा ये मिरर होता है ना, ये मिरर मिरर पे जब हम लाइट पास कराते हैं तो आपको मैंने बताया था कि किसी भी मिरर पे जब हम लाइट पास कराते हैं तो क्या होता है, लाइट रिफ्लेक्ट हो जाती है, ठीक है। लाइट पास उस पर पड़ के, मिरर पे पड़ के रिफ्लेक्ट हो जाती है ऐसे करके ना। तो वही चीज़ यहाँ पे क्या हो रहा है कि जब लाइट, ये बीम ऑफ लाइट यहाँ पे पड़ी, बहुत सारी लाइटें पड़ के क्या हुआ, एक पॉइंट पे जब रिफ्लेक्ट हुई तो एक पॉइंट पे क्या कर दिया उन्होंने, बीम बना दिया, जिसको हम फोकस बोलते हैं। एक पॉइंट बना दिया, इसी को क्या हो गया, कन्वर्ज हो गई, मतलब एक जगह पे इकट्ठा हो गई, उस चीज़ को हम क्या बोलते हैं, कन्वर्जिंग मिरर बोलते हैं। क्योंकि वो क्या कहते हैं, लाइट को क्या करता है कि रिफ्लेक्ट करके एक पाँच एक पॉइंट पे इकट्ठा कर देता है, इसलिए इसको हम क्या बोलते हैं, कन्वर्जिंग मिरर बोलते हैं। अब बात करते हैं हम कॉन्वेक्स मिरर की। कॉन्वेक्स मिरर को हम डाइवर्जिंग मिरर बोलते हैं। कॉन्वेक्स मिरर को क्या बोलते हैं हम, कॉन्वेक्स मिरर को हम डाइवर्जिंग मिरर बोलते हैं। उसका रीजन क्या होता है कि कन्वर्जिंग कॉन्वेक्स मिरर में क्या होता है कि लाइट आती है और रिफ्लेक्ट हो गई, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, इधर की तरफ क्या होता है, इधर की तरफ ऐसे करके रिफ्लेक्ट हो जाती है, एक पॉइंट पे नहीं मिलती। तो हम क्या करते हैं, एक सपोज कर लेते हैं कि यहाँ पे एक सपोज है, यहाँ पे एक लाइट मिली और यहाँ पे आके एक उसने एक फोकस बना लिया, इसको क्या बोलते हैं, डाइवर्जिंग मिरर, क्योंकि ये डाइवर्ट कर देती है लाइटों को। क्या हो रही है, डाइवर्ट कर रही है, फोकस यहाँ पे बन रहा है, तो इसको हम क्या बोलते हैं, डाइवर्जिंग मिरर बोलते हैं। लेंस में क्या होता है, लेंस में इसका जस्ट अपोजिट होता है। क्या होता है कि ये क्या है, कॉन्केव मिरर जो है आपका, कॉन्केव मिरर जो है ये क्या है, कन्वर्जिंग मिरर है। लेकिन लेंस के बारे में हम बात करेंगे तो कॉन्केव मिरर क्या होता है, डाइवर्जिंग होता है। कॉन्केव मिरर क्या होता है, डाइवर्जिंग लेंस होता है आपका। और कॉन्वेक्स मिरर इसमें आपको क्या दिखा रहा है कि डाइवर्जिंग मिरर है, और यहाँ पे क्या बता रहा है कि कॉन कॉन्केव मिरर कैसा है, डाइवर्जिंग है। बिल्कुल जस्ट अपोजिट हो जाएगा, ठीक है। कॉन्केव मिरर यहाँ पे जो है ना कन्वर्जिंग है, तो यहाँ लेंस में कैसा है, डाइवर्जिंग है। और कॉन कॉन्वेक्स मिरर कैसा है, यहाँ पर डाइवर्जिंग है, तो लेंस कैसा है यहाँ पर, कन्वर्जिंग है। ये इसके जस्ट अपोजिट हो जाता है।
एग्ज़ाम्पल के लिए आप यहाँ पे देख लीजिए, ये देखिए कॉन्केव लेंस लेंस है, ये आपको लेंस में दिखाया हुआ, ये क्या हुआ, बीम ऑफ़ लाइट यहाँ पर आई और इस पॉइंट पे पढ़ के क्या हुआ, यहाँ पे सब कन्वर्ज हो गई, दूर दूर हो गई, लेकिन यहाँ पे हमने पॉइंट को मान लिया कि यहाँ पर क्या हो गई, डाइवर्ज हो रही, यहाँ पे सब एक जगह डाइवर्ज हो रही, तो ये क्या हुआ, डाइवर्जिंग लेंस हो गया। कॉन्वेक्स कॉन्वेक्स लेंस कैसे हो गया, कन्वर्जिंग लेंस हो गया, ठीक है। इतनी चीज़ को आप समझ लीजिए बहुत ध्यान से, क्योंकि जब आगे आप रे डायग्राम बनाएँगे तो ये सब चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको पता होनी चाहिए, चाहे आप न्यूमेरिकल करें या फिर आप जो है ना रे diagrams बनाएँ, आपको पता होना चाहिए कि किस कौन से लेंस में लाइट कन्वर्ज होती है, कौन से लेंस में लाइट डाइवर्ट होती है, सब आपको पता होना चाहिए। अब बात करते हैं terms related to optical devices. अब जितने भी ऑप्टिकल डिवाइसेस हैं उससे कुछ टर्म्स रिलेट रिलेटेड करते रिलेट करते हैं जिसको हमको आगे जाके रे डायग्राम बनाने में हेल्प करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं, ये क्या ये क्या हो गया आपका, एक लेंस हो गया। कौन सा लेंस है ये? कॉन्वेक्स लेंस है, ठीक है। ये एक बात आपको दिखा रहा है, इसको क्या बोलते हैं, प्रिंसिपल एक्सिस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? प्रिंसिपल एक्सिस बोलते हैं। और जो यहाँ पे एक पॉइंट बनाते हैं इसको क्या बोलते हैं हम, ऑप्टिकल सेंटर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ऑप्टिकल सेंटर बोलते हैं। ये तो लेंस के बारे में हो गया आपका। यहाँ पे हम मिरर की बात करेंगे तो मिरर के लिए भी देखिए यहाँ पे हमने एक मिरर ले लिया। कौन सा मिरर लिया हमने, कोई बताएगा? आपको पता होना चाहिए कि कौन सा मिरर है ये, ठीक है। एक ये मिरर ले लिया हमने। मिरर के बाद हमने यहाँ पे क्या किया, इसका भी ये क्या लिया, प्रिंसिपल एक्सिस लिया, ठीक है। लेकिन यहाँ पे लेंस में जो ये पॉइंट होता है इसको हम ऑप्टिकल सेंटर बोलते हैं। लेकिन जो आपका यहाँ पे मिरर की बात करते हैं तो इसमें हम इसको क्या बोलते हैं, पोल बोलते हैं, ठीक है। मिरर में क्या बोलते हैं हम इसको, पोल बोलते हैं। और लेंस में क्या बोलते हैं हम, ऑप्टिकल सेंटर बोलते हैं, ठीक। अब देखिए क्या होता है कि जितने भी आपके लेंसेज होते हैं ना, वो एक जैसे ये आपका ये एक लेंस हो गया, वो मिरर हो गया, तो मिरर क्या होता है, एक ऐसे सर्कुलर हो, सर्कुलर होता है, उसको बीच से क्या क्या कट करा जाता है ना, कट कर लिया जाता है। तो वही आपको यहाँ पे दिखा रहे हैं कि एक स्फेयर टाइप का बन रहा है ना, गोल बन रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखिए स्फेरिकल मिरर के क्या कैसे होते हैं। ये आपका तो ये आपका कॉन्केव मिरर है, ठीक है। ये कॉन्केव मिरर है। कॉन्केव मिरर का ये पूरा स्फेरिकल पोर्शन ले लिया। जब स्फेरिकल पोर्शन लेने का रीजन क्या है ये समझ लीजिए। देखिए कोई भी क्या होता है, अब हमारे पास एक मिरर है तो मिरर के बारे में तो हम उसका सेंटर तो ऐसे बता नहीं सकते क्योंकि हमको पता है कि स्फेरिकल होते हैं, ठीक है। स्फेरिकल मिरर होते हैं और स्फेरिकल से इनको कट करके अलग किया जाता है। तो ये क्या हो गया आपका कॉन्केव मिरर हो गया, ठीक है। इसमें क्या हो गया, ये जो पॉइंट दिख रहा है आपको, इसको क्या बोलते हैं हम, सेंटर ऑफ कर्वेचर बोलते हैं। क्या बोलते हैं हम, सेंटर ऑफ कर्वेचर बोलते हैं। और इस पॉइंट को तो आपको पता ही है क्या बोलते हैं, पोल बोलते हैं, ठीक है। पोल और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच की जो रेडिएशन, जो पाथ होता है, जो रास्ता होती, जो जगह होती है, उसको क्या बोलते हैं हम, रेडियस ऑफ कर्वेचर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, रेडियस ऑफ़ कर्वेचर बोलते हैं। और यहाँ पर इन दोनों के बीच में जो एक पॉइंट होता है, इसको हम क्या बोलते हैं? फोकस बोलते हैं। प्रिंसिपल फोकस बोलते हैं। और जो ये एफ़ और पी के बीच का जो डिस्टेंस होता है ना, इसको हम बोलते हैं आर, क्या बोलते हैं हम इसको? फोकल लेंथ बोलते हैं, ठीक है? जिसका मतलब होता है F is equal to R by two क्या बोलते हैं हम? फोकल लेंथ बोलते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि क्वेश्चन पूछ लेता है रेडियस दे देता है, कहता है कि फोकल लेंथ निकाले तो फोकल लेंथ निकालने के लिए सीधा सीधा फॉर्मूला होता है F is equal to R upon two या फिर आपको जो ना फोकस लेंथ देता कहता है रेडियस निकाल के बताइए तो उसको आपको ये फॉर्मूला लगा के निकालना होगा। तो क्या होता है कि सेंटर ऑफ़ कर्वेचर और पोल के बीच में जो फोकस होता है, फोकस और पोल के बीच की जो दूरी उसको होती है, उसको क्या बोलते हैं हम? फोकल लेंथ बोलते हैं। ठीक, ये तो आपके मिरर की बात होगी। अब बात करते हैं लेंस की। तो लेंस में क्या होता है, ये आपका आपका एक लेंस हो गया, ठीक है, ये आपका हो गया ऑप्टिकल सेंटर। ऑप्टिकल सेंटर के बाद में इसका जो फोकस बनता है वो क्या होता है, इधर बनता है, ठीक है। ये आपका F1 हो गया, centre of curvature. Centre of curvature की जगह पे हम क्या यूज़ करते हैं, F को यूज़ करते हैं, तो हम यहाँ पे टू एफ़ वन कर लेते हैं। ये F का, इसका F2 हो गया और ये इसका टू एफ़ टू हो गया। फोकस, फोकल लेंथ हो गया, फोकस दूरी हो गई है आपकी, ठीक है, F one, F one and two F one, F two and two F two, ठीक। अब बात करते हैं हम मिरर की, ठीक है। मिरर में ये तो बातें हो गई आपकी कि कैसे हम यूज़ करते हैं, कैसे बनाते हैं। तो हम लेंस में देखिए, लेंस में किस किस टर्म को यूज़ करते हैं, हम एफ वन को यूज़ करते हैं, टू एफ वन हो गया, एफ टू हो गया, टू एफ टू हो गया, ठीक है। यहाँ पे सेंटर ऑफ कर्वेचर का सी का कोई यूज़ नहीं है आपका, ठीक है। रेडियस तो कुछ ही ना रेडियस का है, ये सब चीज़ों का कोई यूज़ नहीं है क्योंकि यहाँ पे लेंस की बात हो रही है, ठीक। लेकिन अगर आपके हम मिरर की बात करेंगे तो देखो एक चीज़ और समझ लो, कंफ्यूज मत होना कि F one two F one कहाँ से आया। भाई जब जाहिर सी बात है कि जब एक लेंस है तो लेंस को कैसे हमने दो स्फेरिकल मिरर से ही तो बनाया है। एक मिरर का ये हो गया आपका, एक मिरर आपका ये हो गया। जब दो मिरर हो गए तो इसका एक पोल ये हो गया, ठीक है, आपका ऑप्टिकल सेंटर हो गया ये। तो अब दो फोकस दूरी तो होंगी ना, एक ये होगी, एक ये होगी, एक ये होगी। और एक चीज़ याद रखिएगा, जब आप रे डायग्राम बनाने बैठेंगे तो इसके रूलर और का यूज़ ज़रूर करेंगे क्योंकि ये दोनों, ये दोनों पॉइंट क्या होते हैं, इक्वल होते हैं, ठीक है। इन पॉइंट को हम इक्वल ड्रॉ करना होता है। उसी तरीके से यहाँ पे, इसलिए यहाँ पे ये F1 हो गया आपका, ये टू एफ वन हो गया आपका, ये, ये F2 हो गया आपका, ये टू एफ टू हो गया, ठीक। अब इस बात को मत भूलिएगा, इसमें कंफ्यूज मत होइएगा कि F2 कहाँ से आया, ये F2 कहाँ से आया, ठीक है। फोकस दूरी आपको मैं बताया था, फोकस होता है सेंटर ऑफ कर्वेचर के लिए सी का यूज़ यहाँ नहीं किया जाता है, इसलिए टू एफ वन का यूज़ करते हैं हम, ठीक है। अब बात करते हैं कुछ एग्जाम्पल देते हैं जैसे मिरर के लिए, तो मिरर में कैसे रे डायग्राम बनता है। तो जैसे भाई एक मिरर है आपका, ठीक है। मिरर में हमने आपको बताया था कि लाइट रिफ्लेक्ट होती है, ठीक। यहाँ पर से हमने एक लाइट को पास कराया, तो पास लाइट कैसे होती है, यहाँ पर से जाती है और ये यहाँ पे फोकस बना लेती है, ठीक है? ये इसके पैरेलल होती है, ठीक? इसी तरीके से लाइट को जब हमने इधर से पास कराया तो ये कहाँ जाएगी? इधर ही वापस आ जाएगी centre of curvature. Centre of curvature से हमने पास कराया तो किधर जाएगी? सेंटर ऑफ़ कर्वेचर की तरफ़ ही वापस आ जाएगी, रिफ्लेक्ट हो जाएगी, ठीक? जब हमने इधर से पास कराया फोकस दूरी से होते हुए तो ये क्या कि यहाँ पर गई और ये इसके पैरेलल हो गई। इसी तरीके से आप इस, इस मिरर में भी देख सकते हैं, इस मिरर में क्या हो रहा है, लाइट को हमने पास कराया, पड़ी और क्या हो गई, रिफ्लेक्ट हो गई, सेम चीज़ रिफ्लेक्ट हो गई। तो ये इसका कहाँ बना, इसका इधर बना, ठीक है। इधर इसको हमने एक पॉइंट पे जहाँ पे मिलाया तो यहाँ पे इसका फोकस बनाया। ये जब लाइट इधर से हमने पास की सेंटर ऑफ कर्वेचर की तरफ, तो ये क्या यहाँ पर गई और ये पास होगी, तो मतलब ये पॉइंट में कहाँ पे जाके मिली इसके सेंटर ऑफ कर्वेचर। कंफ्यूज होने वाली कोई बात ही नहीं है, इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर जाहिर सी बात है, जब मिरर है, मिरर स्फेरिकल मिरर से तोड़ा हटाया काटा गया है तो इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर इधर ही तो होगा, फोकस दूरी इधर ही तो होगी, तो इस वजह से इसको, इसको इधर कर लिया। अब बात करते हैं हम लेंसेज की बात करते हैं। तो हमने एक कॉन्वेक्स लेंस लिया, कॉन्वेक्स लेंस में मैंने आपको बता दिया था ये ऑप्टिकल होता है, ठीक है। यहाँ पर से सेम इसी तरह से प्रोसेस में हमने क्या किया, लाइट को पास कराया, ठीक। लाइट को पास कराया, जब लाइट को पास कराया हमने तो ये कहाँ चली गई, इधर चली गई। लेंस को मैंने बताया था कि उसको पास करते हुए निकल जाती है, तो इसको पास करते हुए निकली, जहाँ पे पॉइंट में मिली उसको क्या बोलते हैं हम, फोकस बोलते हैं। क्या बोलते हैं, फोकस बोलते हैं, ठीक। इसी तरीके से हमने इसको पास कराया तो ऑप्टिकल से होते हुए यहाँ पे निकल गई, ठीक है। इसी तरीके से जब हमने इसको पास कराया तो ये क्या हुआ, यहाँ पे निकल गई। तो ये क्या कॉन्वेक्स लेंस में इस तरह से हुआ। इस तरह से कॉन्केव की बात करें तो सेम कॉन्केव में क्या होगा, जब यहाँ पे हम पास कराएँगे तो ये इधर की तरफ निकल जाएगी, इसके पैरेलल उधर करते हुए चली जाएगी, इधर पार कराएँगे तो ऑप्टिकल से होते हुए निकल जाएगी, इधर कराएँगे तो इसके पैरेलल में चली जाएगी, ठीक। तो ये कॉन्केव। अब देखिए इमेज फॉर्मेशन कैसे होता है। किसी, जब हम किसी मिरर को लेते हैं, पहले हम मिरर की बात करते हैं, ठीक है। हमने एक मिरर ले लिया, मिरर में जब हमने एक ऑब्जेक्ट, ये एक ऑब्जेक्ट यहाँ से हमने, ये हम यहाँ पर से देख रहे हैं, ठीक है। हमने लाइट पास करी, लाइट पास कराई, जब हमने लाइट पास की तो एक ऑब्जेक्ट पे यहाँ पे पड़ी और पड़ने के बाद यहाँ पे कहाँ पे गई, मिरर पे गई और मिरर पे जाके यहाँ पे फोकस बना लिया, ठीक है। इसी तरीके से सेम यहाँ पे गई। एक चीज़ याद रखिए, सिर्फ दो ही लाइट की ज़रूरत नहीं पड़ती। हम ये नहीं कह सकते कि बस टू रेज और टू रेज एक जगह पे पड़ी, एक पॉइंट पे पड़ी और वहाँ पे फोकस बना लिया और हमें इमेज फॉर्म हो गई, नहीं। बहुत सारी लाइट्स की पड़ती, बहुत सारी बीम ऑफ लाइट जब निकलती है तो बहुत सारी लाइटें होती है, जैसे कि ये इतनी सारी लाइटें ऐसे करके पड़ रही हैं इसमें, ठीक है। और सब क्या हो रही हैं, रिफ्लेक्ट हो रही हैं। क्या हो रही है, सब रिफ्लेक्ट हो रही हैं, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर सब रिफ्लेक्ट हुई और एक साथ यहाँ पे क्या क्या फोकस करा, फोकस बनाया यहाँ पे, तो क्या हुआ, यहाँ सॉरी यहाँ पे सब करके क्या हुआ, यहाँ पे फोकस बनाया। जब यहाँ पे फोकस बनाया तो हमको क्या दिखा, एक इमेज फॉर्म हो गई। जो चीज़ यहाँ पर थी, बहुत सारी लाइटें पड़ी उस पर, यहाँ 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 सब कुछ पढ़ने के बाद क्या हुआ, एक जगह पे फोकस बना के क्या किया उन्होंने, एक इमेज को फॉर्म कर दिया, ठीक। तो जब हमने एक बार, तो ये इमेज कैसी बनी आपकी, रियल इमेज बनी, ठीक है? ये इमेज कैसी हुई आपकी? रियल इमेज हुई। आपका जो आ, आपने उसमें देखा है आ, आपके एग्जाम्पल के लिए जो आपका प्रोजेक्टर होता है ना, आप प्रोजेक्टर में जो इमेज देखते हैं ना, वो कैसी होती है? रियल इमेज होती है, ठीक है? प्रोजेक्टर में जो हम देखते हैं वो क्या होती है आपकी? रियल इमेज होती है। सॉरी, ये तो मिरर की बात हो गई, तो मिरर में यहाँ पे क्या भाई आपको इमेज फॉर्म हो गई, ठीक है? अब बात करते हैं हम लेंस की बात करते हैं। तो हम लेंस की बात करते हैं तो एक लेंस को हम लेते हैं, जब हम लेंस की बात करते हैं तो ये लेंस लेते हैं हम। लेंस में हमने एक ऑब्जेक्ट को रखा, यहाँ से लाइट पास कराई तो यहाँ पे क्या हुई, लेंस पे पड़ी बीच में, और क्या हुई यहाँ पर उसके उससे रिफ्रैक्ट हो गई, उससे निकल गई। क्या हुआ, जब हमने यहाँ से लाइट पास कराई तो क्या हो गई, रिफ्रैक्ट हो गई। सेम इस तरीके से यहाँ पे क्या ऑप्टिकल पर पड़ी और यहाँ पर से भी रिफ्रैक्ट हो गई। यहाँ पर जब एक पॉइंट पर मिली तो यहाँ पर क्या हुई, हमारी इमेज फॉर्म हो गई, ठीक है। तो ये कैसी इमेज होती है आपकी, रियल इमेज होती है, इन्वर्टेड होती है, इन्वर्टेड रियल इमेज होती है, ठीक है। और इसके अलावा हम बात कह सकते हैं कि किसमें बनती है आपकी प्रोजेक्टर। जो प्रोजेक्टर होते हैं ना, प्रोजेक्टर में जो इमेज बनती है वो आपकी रियल इमेज होती है, ठीक। इसी तरीके से हम अगर बात करते हैं एक इमेज की कि यहाँ पे एक हमने एक ऑब्जेक्ट रखा और ऑब्जेक्ट रखने के बाद जब हमने इसके लाइट पास किया तो यहाँ पर से पैरेलल गई, यहाँ से निकल गई और ये ऑप्टिकल से बनी, तो ये क्या हुआ, एक दूसरे से दूर हो रही है। जब एक दूसरे से दूर हो रही है तो क्या होता है कि ये कहीं पे भी किसी भी पॉइंट पे जाके नहीं मिलती, ये एक दूसरे से दूर होती चली जाती है। तो भाई हमको तो नहीं समझ में आ रहा कि ये कहाँ पे पॉइंट पे मिल रही है कि हम कह रहे हैं इमेज बन रही है। तो हम क्या करते हैं, ये पीछे की तरफ, तो क्या होता है कि जब हमें यहाँ पे तो कहीं पे नहीं दिख रहा कि हम देखने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ से कि लेंस से कि हमें कहीं पे दिख जाए, कहीं पे पॉइंट दिख जाए, कि कहीं पे जोड़ ली तो हम कहते हैं इमेज फॉर्म हो रही है, इमेज दिख जाए, मगर ऐसा नहीं होता क्योंकि ये एक दूसरे से दूर हो जाती हैं, अलग अलग हो जाती हैं, अवे हो जाती हैं। तो क्या करते हैं हम यहाँ पर से ऐसे खड़े होकर जब देखते हैं तो हमें समझ में आता है कि यहाँ पे कहीं पे जाके मिल रही है, ठीक है, यहाँ पे कहीं पे जाके मिल रही है तो उसको हम कहते हैं कि इमेज बन रही तो क्या होती है, वर्चुअल एंड इरेक्ट इमेज होती है। क्या होती है, वर्चुअल एंड इरेक्ट। लेकिन अगर हम यहाँ पे किसी चीज़ को रख दें, किसी मीडियम को रख दें या किसी स्लाइड को रख दें कि यहाँ पे हमसे हमें इमेज दिख जाए, तो हमें इमेज नहीं दिखती है, ठीक है। आप मिरर, सीधे सीधे एक मिरर की बात करते हैं हम, सिंपल मिरर की। जब हम अपने आप को खड़े होकर सिंपल मिरर में, जब मान लो कि एक मिरर है, मिरर से हमने यहाँ पे देख खड़े होकर अपने आप को देख रहे हैं तो यहाँ पे तो हम खुद को देख पा रहे हैं, लेकिन क्या हम इसके पीछे चले जाएंगे, पीछे से जाके हम देखेंगे तो क्या हमारी इमेज दिखेगी क्या? तो नहीं दिखती है। क्यों? क्योंकि वो वर्चुअल इमेज होती है, ठीक है। तो हम मान लेते हैं कि यहाँ वो एक वर्चुअल इमेज होती है कि हाँ वो ठीक। और अगर हम यहाँ पे बात करें, यहाँ पे एक स्लाइड रख दें तो यहाँ पे क्या होता है, हमको इमेज फॉर्म होती नजर आती है, तो क्या होती है, रियल इमेज होती है ये। और ये कैसी इमेज होती है आपकी, वर्चुअल इमेज होती है, ठीक है। I hope कि आप लोग को समझ में आया हो, और आपको जो चीज़ भी नहीं समझ में आ रही है पूछ लिया करिए, और आगे क्या नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी कि कैसे इमेज फॉर्मेशन करनी है और कैसे आपके Ray diagrams बनेंगे। Thank you.